anshul jubli की फाइट में ऐसा क्या हुआ कि anshul jubli जो फर्स्ट दो राउंड से इस फाइट को ईजिली और डोमिनेट करके जीत रहे थे, वो थर्ड राउंड में अचानक से स्लो डाउन हो गए और वहाँ पर उनका फिनिश हो गया। सारी चीज़ों को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि anshul jubli की नेक्स्ट फाइट प्रोबेबल फाइट कब हो सकती है, उनको नेक्स्ट चांस मिलेगा ufc के अंदर कि नहीं, आगे इंडियन एमएमए का क्या फ्यूचर है, सारी चीज़ों को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर ufc का ऐसा ही कंटेंट आपको हिंदी में एंजॉय करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक भी कर दीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं कोई एक्सक्यूजेस नहीं दे रहा हूँ anshul jubli के बिहाफ पे। ये डेफिनेटली anshul jubli ने हार ली है यहाँ पर, इस चीज़ को मैं क्लियरली एक्सेप्ट कर रहा हूँ। बट यहाँ पर anshul jubli मेरी कंट्री का फाइटर है, अपना कंट्री मैन है, तो उसको हमेशा सपोर्ट रहेगा मेरा, जो भी हो जाए। anshul jubli आगे की फाइट्स हारे जीते मुझे उससे मैटर नहीं करता, बट मैं सपोर्ट हमेशा anshul jubli को करते रहूंगा। तो अब बात करते हैं कि थर्ड राउंड में ऐसा क्या हो गया कि जिसके कारण anshul jubli बिल्कुल ही परफॉर्म नहीं कर पाए उस राउंड में और काइंड ऑफ फ्रोजन और नम हो गए और anshul jubli के ऊपर एडवांटेज ले लिया माइक ब्रीडन ने, और जो फाइट anshul jubli जीत रहे थे उस फाइट को हाथ धोना पड़ गया anshul jubli को उस विक्ट्री से। मेरे हिसाब से मुझे लगता है मेजरली यहाँ पर तीन रीजंस है जिसके कारण ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिली और माइक ब्रीडन ने सक्सेस लिया और उसका फायदा उठाया। सबसे पहला और सबसे बड़ा रीज़न जो है और जो कि डेफिनेटली एक रीज़न है वो है इनएक्सपीरियंस का। ऑब्वियसली इंडिया के अंदर कोई और ufc फाइटर नहीं है, एक्टिव ufc फाइटर जिससे आप सीख सकते हो, या कोई ufc का जिम नहीं है जहाँ पर आप जाके ट्रेन कर सकते हो, वहाँ पर आपको ufc फाइटर आपको एक्सपीरियंस दे पाएंगे, आपको बता पाएंगे कि फाइट्स में क्या होगा। और सिमिलरली ufc के अंदर anshul jubli की फर्स्ट फाइट थी और उनको नहीं पता था कि एडवर्सिटी को कैसे झेला जाता है, उसको ओवरकम कैसे किया जाता है। अब देखिए ऑब्वियसली फाइट अच्छी चल रही थी, टेक्निकल फाइट चल रही थी, बट उसको एक स्लगिश वॉरफेयर में कन्वर्ट करो। और anshul jubli का अपोनेंट जो माइक ब्रीडन था उसको पता था कि ये फाइट में वो हारने वाला है। उसके अपोनेंट ने बोला कि एक नॉकआउट ही तरीका है जीतने का, और उसने वो जाके वो नॉकआउट निकाला क्योंकि उसके पास वो एक्सपीरियंस था। चौथी फाइट थी ufc के अंदर, उसको इस हाई लेवल पे परफॉर्म करने आता है, उसको पता है कि हाई लेवल पे फाइट्स कैसे होती है, पहले उसने इस चीज़ को एक्सपीरियंस करा होगा। थर्ड राउंड में हमें थोड़ा इनएक्सपीरियंस दिखा anshul jubli के फाइट स्टाइल से, उनका जो गेम प्लान था उससे ईजिली डिविएट कर दिया anshul jubli को माइक ब्रीडन ने। अब यहाँ पर एक और जो दूसरा रीज़न है वो इसी से रिलेटेड है, वो है कि एक kind of unorthodox dog fight में कन्वर्ट कर दिया यहाँ पर माइक ब्रीडन ने, जो कि anshul jubli ने एक्सपेक्ट नहीं करा था कि उनके साथ हो जाएगा। कि anshul jubli के सामने माइक ब्रीडन वैसे भौंकने लग गया रिंग के अंदर ही और वो सारे टैंट्रम्स करने लग गया, जिससे काफ़ी ज़्यादा आप थ्रो ऑफ हो जाते हो अपने गेम प्लान से। आप इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल ले सकते हो, Nate Diaz versus Leon Edwards की जो फाइट थी उसमें आप देख सकते हो लियोन एडवर्ड्स ने पूरे चार साढ़े चार राउंड तक अच्छी बीटिंग डाली नेट डियाज पर, बट नेट डियाज वो हरकतें पूरे राउंड करते रहा, राउंड पर राउंड करते रहा और कहीं ना कहीं जाके कंप्लेसेंट लियोन एडवर्ड्स भी हुआ था और वहाँ पर उसको शॉट लग गया था और नेट डियाज फिर उसको ट्रोल करने लग गया था। तो यहाँ पर नेट डियाज लियोन एडवर्ड्स जैसे चैंपियंस के साथ भी ऐसा होता है, क्योंकि आपके सामने अंदर कोई बंदा भौंकने लग जाए, कोई ऐसी ऐसी चीज़ें करने लग जाए, तो ऑब्वियसली आपका गेम प्लान से दिमाग हट जाएगा। और बहुत सारे लोग जो ये बोल रहे हैं कार्डियो की कमी थी, कार्डियो की कमी नहीं थी। थर्ड राउंड में आप देखना काफ़ी सारे पंचेस लैंड हो गए, anshul jubli का डिफेंस खुला रह गया, वो सारी चीज़ों से थ्रो ऑफ हो गए थे इसलिए। और जब पंचेस लैंड होते हैं ना भाई, वो फेस पे जब पंच पड़ता है ना तो उसके बाद एक अलग फीलिंग होती है बॉडी में, और उसके बाद कोई गैस टैंक हो या सब कुछ मैटर नहीं करता है, आपका कार्डियो ऐसे भी ख-, ख़राब हो जाएगा, आपका पूरा माइंडसेट ही हिल जाएगा। जो मुझे थर्ड रीज़न लगता है ये थर्ड राउंड में अच्छे परफॉर्मेंस का माइक ब्रीडन का, मैं यहाँ पर कोई एक्सक्यूज़ नहीं दे रहा हूँ, बट स्टिल माइक ब्रीडन ने यहाँ पर ये फैक्ट है कि ओवरवेट थे वो, उन्होंने उनके पास एक एडवांटेज था वेट कट का। और जैसा मैंने अपनी वेट कट वाली वीडियो में आप सबको बताया था कि तीन पाउंड जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं कट करने के लिए, उसके लिए एक मेंटल टॉर्चर और एक मेंटल ट्रॉमा से गुजरना पड़ता है फाइटर्स को वेट कट करने के लिए, जो कि माइक ब्रीडन जिसके थ्रू नहीं गए थे। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस ये नहीं होता तो शायद फाइट का आउटकम अलग होता है, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कह रहा हूँ, बट स्टिल ये एडवांटेज तो था माइक ब्रीडन पे। और थर्ड राउंड में काफ़ी फ्रेशर फाइटर दिख रहे थे Mike Breeden as compare to Anshul Jubli. और माने ना माने ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और मैंने आपको स्टैटिस्टिक्स बताई थी कि जो फाइटर वेट मिस करता है वो यूजुअली अपने अपोनेंट को डोमिनेट कर देता है यूएफसी के अंदर, और वही हुआ यहाँ पर, ये गलती हो गई यहाँ पर anshul jubli से फाइट एक्सेप्ट करने के लिए। और इनफैक्ट कोई भी यहाँ पर चांस भी नहीं था, anshul jubli के पास मौका नहीं था कि वो फाइट को कैंसिल कर सकते थे, वो अफोर्ड भी नहीं कर सकते तो फाइट को कैंसिल करना, और एक डिसएडवांटेज के साथ उनको फाइट करना पड़ा। तो भाई ये तो रही मेरी एनालिसिस इस फाइट के बारे में। अब बात करते हैं कि फ्यूचर क्या है यहाँ पर। अब बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि anshul jubli को शायद अब यूएफसी से निकाल देंगे या ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। anshul jubli का जो बेस कॉन्ट्रैक्ट होता है, यूएफसी का कोई भी बेस कॉन्ट्रैक्ट फाइट होता है, उसमें तीन फाइट्स तो दी जाती है आपको एटलीस्ट एक, एक साल के लिए। एक साल के अंदर आपको तीन फाइट्स ऑफर करी जाएंगी। आपको यूएफसी अब आपके ऊपर है वो आप फाइट्स लोगे कि नहीं। अब anshul jubli के नेक्स्ट फाइट भी डेफिनेटली होगी। और अगर एक नॉर्मल टाइमलाइन देखा जाए, एक नॉर्मल फाइटर एक लॉस के बाद कब आता है, तो अराउंड सिक्स मंथ्स आप मान सकते हो। तो अराउंड अगले साल अप्रैल मार्च के अराउंड anshul jubli का कमबैक हो सकता है। और मुझे डेफिनेटली भरोसा है कि anshul jubli कमबैक करेंगे और एक स्ट्रॉन्ग कमबैक करेंगे। और भाई और रही बात यहाँ पर जो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं ओवर हाइप कर दिया था anshul jubli को, ये कर दिया वो कर दिया, ये ज़्यादा मीडिया अटेंशन देने लग गया, तो मुझे ऐसा लगता है कि एवरी इंच और every ounce of media attention और हाइप जो anshul jubli को मिली थी वो, वो डिजर्व करते थे। इनफैक्ट इससे भी टेन एक्स ज़्यादा डिजर्व करते थे। भाई एज एन इंडियन हम ही सपोर्ट कर सकते हैं anshul jubli को, हम ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि कोई दूसरी कंट्री वाला अच्छा बोले anshul jubli के बारे में या उनको सपोर्ट करे। एज एन इंडियन ये हमारी ही ड्यूटी है कि हम ही सपोर्ट करें, हम ही अपने फाइटर्स को हाइप करेंगे, ना कि कोई दूसरी कंट्री वाला करने आएगा। और भाई चाहे जीत हो या हार हो, मैं अभी भी anshul jubli के साथ खड़ा हूँ, अभी भी उनको सपोर्ट करता हूँ। और मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि anshul jubli ने बहुत अच्छी फाइट करी है इसको। हाँ, वो थर्ड राउंड में डेफिनेटली उनका गेम प्लान से थ्रो ऑफ हो गया, वो इनएक्सपीरियंस के कारण हुआ, और इस सेटबैक से वो सीखेंगे, अपने आप को मोल्ड करेंगे, अपने आप को एक बेटर फाइटर कन्वर्ट करेंगे और एक बेटर अपॉर्चुनिटीज़ के साथ और अच्छा कमबैक करेंगे। और डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है अभी भी anshul jubli का इस यूएफसी के अंदर बहुत अच्छा कैरियर बन सकता है, बहुत अच्छी तरीके से वो अपने कैरियर को मैनेज कर सकते हैं अगर इस सेटबैक से सीखते हैं तो। इसीलिए मुझे अभी भी लगता है कि anshul jubli पे जितनी हाइप थी वो उतनी डिजर्व करते थे, बहुत ही क्रेडिबल फाइटर है और डेफिनेटली यूएफसी लेवल का फाइटर है। थोड़ा सेटबैक अभी फेल हुआ है बट डेफिनेटली सेटबैक से कमबैक भी होगा। यही था मेरा ओपिनियन इस फाइट के बारे में। अब आप सब अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.